नमस्कार मित्रों, आज हम बात करेंगे कि रेवती नक्षत्र के चार चरणों में मंगल का क्या फल होगा। मित्रों, यदि आपकी जन्म कुंडली में मंगल रेवती नक्षत्र में बैठे हैं तो क्या फल होगा, आइए हम जान लेते हैं। मित्रों, यदि जन्म कुंडली में मंगल रेवती नक्षत्र के प्रथम चरण में बैठे हों तो ऐसा व्यक्ति शारीरिक रूप से स्वस्थ होता है। ऐसे लोग शरीर से स्वस्थ होते हैं और चुस्त चौकन्ना रहने वाले होते हैं। चुस्त चौकन्ना रहने का मतलब है कि ऐसे लोग हमेशा एक्टिव रहने वाले होते हैं, कोई भी काम करने के लिए हमेशा तैयार रहते हैं, एक्टिव रहते हैं। ये लोग भूमि से संबंधित कार्य करके अच्छी मात्रा में लाभ कमाते हैं। भूमि से संबंधित कार्यों का मतलब है कि ज़मीन से संबंधित कार्य करके या फिर खेती-बाड़ी आदि का कार्य करके ये लोग अच्छी मात्रा में लाभ कमाते हैं। कई बार इन लोगों के पास में अच्छी मात्रा में, बड़ी मात्रा में कृषि भूमि भी होती है, यानी कि खेती-बाड़ी वाली भूमि, बाग बगीचे या फिर खेत आदि होते हैं, अथवा किसी और अन्य प्रकार की ज़मीन इनके पास में होती है, अथवा ये लोग अपना पैसा भूमि में, ज़मीन में लगा करके लाभ कमाते हैं, यानी कि किसी भी प्रकार से ये लोग ज़मीन से संबंधित कार्य करके लाभ प्राप्त करते हैं। ये लोग बुद्धिमान होते हैं और चतुर प्रवृत्ति के होते हैं। ये लोग अपना काम बनाने में माहिर होते हैं, किसी भी प्रकार से अपना काम बनाने की कोशिश करते हैं। ये लोग व्यापार प्रिय होते हैं। व्यापार प्रिय का मतलब है कि ये लोग नौकरी की अपेक्षा व्यापार को ज़्यादा महत्व देते हैं, व्यापार करने के शौकीन होते हैं। ये लोग समाज में सभी लोगों से अच्छा व्यवहार बनाने की कोशिश करते हैं, लेकिन इन लोगों की आदत होती है कि बात-बात पर लड़ाई झगड़ा करना। छोटी-छोटी बातों पर भी ये लोग लड़ाई झगड़ा करने के लिए आतुर हो जाते हैं और बहुत ज़्यादा झगड़ालू प्रवृत्ति के होते हैं। इसी कारण से इन लोगों का समाज में सभी लोगों से अच्छा व्यवहार नहीं बन पाता है। ये लोग अपनी तरफ से कोशिश करते हैं व्यवहार बनाने की, लेकिन ये लोग बात-बात पर लड़ाई झगड़ा करते हैं, इसी कारण से व्यवहार नहीं बन पाता है। ये लोग कलह प्रिय होते हैं। कलह प्रिय का मतलब है कि लड़ाई झगड़ा पसंद करने वाले होते हैं और दुर्गर्वित स्वभाव के होते हैं। दुर्गर्वित होने का मतलब है कि व्यर्थ में गर्व करने वाले होते हैं, व्यर्थ में अभिमान करने वाले होते हैं। जबकि ये लोग उतने बड़े नहीं होते हैं जितना बड़ा ये लोग अपने आप को समझते हैं, लेकिन फिर भी ये लोग व्यर्थ में गर्व करने वाले, व्यर्थ में अभिमान करने वाले होते हैं।
और झगड़ालू प्रवृत्ति के होते हैं। छोटी छोटी बातों पर लड़ाई झगड़ा करते हैं। ऐसी स्थिति में कई बार इन लोगों को संतान से संबंधित परेशानी होती है, या तो फिर इन लोगों को संतान होने में देरी होती है, अथवा संतान होने के बाद में इन लोगों का अपने संतान से, अपने बच्चों से अच्छा संबंध नहीं बन पाता है, यानी कि अपनी संतान से ही विरोध होता है, विद्रोह होता है, अथवा ऐसी स्थिति में कई कई बार संतान होती भी नहीं है, यानी कि ऐसे लोगों को संतान का सुख नहीं मिल पाता है। मित्रों, यदि जन्म कुंडली में मंगल रेवती नक्षत्र के दूसरे चरण में बैठे हों तो ऐसा व्यक्ति बुद्धिमान और चतुर चालाक होता है, लेकिन ये लोग नकारात्मक बुद्धि वाले होते हैं। नकारात्मक बुद्धि का मतलब है कि अपनी बुद्धि का हमेशा गलत कार्यों में प्रयोग करने वाले होते हैं, यानी कि बुद्धिमान होते हैं लेकिन हमेशा गलत कार्यों में ही अपनी बुद्धि का प्रयोग करते हैं और गलत कार्यों के प्रति रुचिवान भी होते हैं, यानी कि इन लोगों को अच्छे काम करना अच्छा नहीं लगता, गलत कार्य करना, बुरे काम करना ही इनको अच्छा लगता है। दूसरों को नुकसान पहुंचाना, दूसरों के कार्यों को बिगाड़ देना, दूसरों की बुराई करना, यही सब काम ये लोग करते रहते हैं। यानी कि ऐसे ऊटपटांग काम करते हैं जो किसी भी प्रकार से गलत ही सिद्ध होंगे। ये लोग तीव्र कलहगारी होते हैं। तीव्र कलहगारी का मतलब है कि हमेशा लड़ाई झगड़ा करने के लिए आतुर रहते हैं। इन लोगों को चिड़चिड़ापन भी बहुत आता है, गुस्सा भी बहुत आता है और छोटी-छोटी बात पर भी मारने काटने के लिए आतुर हो जाते हैं, लड़ाई झगड़ा करने के लिए आतुर हो जाते हैं, झगड़ालू प्रवृत्ति के होते हैं और गलत कार्यों में लगे रहते हैं। इसी कारण से ये लोग परेशान भी बहुत होते हैं, इनके लड़ाई झगड़े होते भी बहुत हैं, क्योंकि ये लोग काम ही ऐसा करते हैं। कई बार ये लोग गलत कार्यों को करने के कारण नुकसान भी झेलते हैं, परेशान भी होते हैं। कई बार इन लोगों को लीगल परेशानी भी होती है, लेकिन फिर भी ये लोग अपनी प्रवृत्ति के अनुसार गलत कार्यों को करने वाले ही होते हैं। ये लोग अति कामुक प्रवृत्ति के होते हैं। अति कामुक का मतलब है अति कामी होते हैं और कई बार ये लोग परस्त्री से संबंध रखने वाले होते हैं। यदि स्त्री की कुंडली हो तो वह पर पुरुष से संबंध रखने वाली होती है और यदि पुरुष की कुंडली हो तो वह परस्त्री से संबंध रखने वाला होता है। अथवा कई बार ये लोग वैश्यावृत्ति करने वाले भी होते हैं, यानी कि नगर वधू से संबंध रखने वाले होते हैं। ये लोग घुमक्कड़ स्वभाव के होते हैं, खर्चीले स्वभाव के होते हैं घुमक्कड़ का मतलब है कि व्यर्थ में घूमने फिरने वाले होते हैं, कई बार बिना काम के भी कहीं बैठे रहते हैं, बिना काम का किसी को सलाह देते हैं, बिना काम की बातें करते रहते हैं और व्यर्थ की बातें करते हैं, उसी में झगड़ा कर लेते हैं। खर्चीले स्वभाव के भी होते हैं, कई बार आय से अधिक व्यय करने वाले होते हैं, कई बार दिखावे के चक्कर में ज़्यादा पैसा खर्च कर देते हैं और उसके बाद में फिर आर्थिक रूप से परेशान होते हैं। ये लोग तुच्छ भावना वाले होते हैं। तुच्छ भावना का मतलब है कि छोटी सोच रखने वाले होते हैं और जल्दी से किसी पर दया नहीं करते, भावुक भी नहीं होते। ये लोग निर्दयी प्रवृत्ति के होते हैं। व्यर्थ में लोगों को परेशान करना इन लोगों को अच्छा लगता है और दूसरा व्यक्ति यदि परेशान हो तो ये लोग प्रसन्न होते हैं। मित्रों, यदि जन्म कुंडली में मंगल रेवती नक्षत्र के तीसरे चरण में बैठे हों तो ऐसा व्यक्ति बुद्धिमान और चतुर चालाक प्रवृत्ति का होता है, लेकिन ये लोग नकारात्मक बुद्धि वाले होते हैं, यानी कि अपनी बुद्धि का प्रयोग हमेशा गलत कार्यों में करने वाले होते हैं। ये लोग बुद्धिमान होते हैं, बहुत बुद्धिमान होते हैं, चतुर होते हैं, लेकिन अपनी बुद्धि का प्रयोग हमेशा गलत कार्यों में ही करते हैं और बुरे कार्यों में ही करते हैं। ये लोग गलत कार्यों के प्रति रुचिवान होते हैं, यानी कि गलत कार्य करना इन लोगों को अच्छा लगता है। अच्छे काम करना इन लोगों को अच्छा नहीं लगता, गलत काम करना ही इनको अच्छा लगता है। दूसरों को नुकसान पहुंचाना, दूसरों के काम बिगाड़ देना या फिर किसी व्यक्ति की व्यर्थ में बुराई करते रहना, ये सब इन लोगों को अच्छा लगता है। व्यर्थ में दूसरों को सलाह देना और सलाह दे करके उसका काम बिगाड़ देना, यही सब काम ये लोग करते रहते हैं। और कई बार तो ये लोग बड़ी मेहनत करके दूसरों का काम बिगाड़ते हैं, यानी कि दूसरों का काम बिगाड़ने के लिए बहुत मेहनत करते हैं, परिश्रम करते हैं उसके पीछे कि उसका काम बिगाड़ना है। ये लोग तीव्र कलहगारी होते हैं। तीव्र कलहगारी का मतलब है कि हमेशा लड़ाई झगड़ा करने के लिए आतुर रहते हैं, झगड़ालू प्रवृत्ति के रहते हैं, छोटी-छोटी बातों पर भी लड़ाई झगड़ा करते हैं और चिड़चिड़े स्वभाव के होते हैं। एक तो गलत काम करते हैं, दूसरों का काम बिगाड़ते हैं और उसके बाद में यदि कोई कुछ कहे तो फिर गुस्सा भी आ जाती है, उसको मारने काटने के लिए आतुर हो जाते हैं, लड़ाई झगड़ा करते हैं। तो ये लोग किसी भी प्रकार से दुष्ट बुद्धि वाले होते हैं, बुद्धिमान होते हैं, ये बहुत बुद्धिमान होते हैं, लेकिन ये अच्छे कार्यों में अपनी बुद्धि को नहीं लगाते, हमेशा गलत कार्यों में ही बुद्धि को लगाते हैं। और कई बार गलत कार्य करने के कारण इन लोगों को नुकसान भी होता है, इन लोगों को परेशानी भी होती है। कई बार ये लोग कोई ना कोई लीगल मैटर में भी पड़ जाते हैं, कोई ना कोई लीगल परेशानी भी इनको हो जाती है, लेकिन फिर भी ये लोग गलत कार्यों को ही करने वाले होते हैं। यानी कि इनकी प्रवृत्ति ऐसी होती है, ये लोग छोड़ नहीं पाते उस प्रवृत्ति को, ये लोग चाह करके भी अच्छा काम नहीं कर पाते।
और ये लोग अभिमानी प्रवृत्ति के भी होते हैं। यदि कोई व्यक्ति इनकी बहुत ज़्यादा तारीफ़ करे तो इन लोगों को अच्छा लगता है, और यदि किसी व्यक्ति ने थोड़ा सा भी इनको सच्चाई बोल दी तो फिर ये लोग तुरंत उस पर नाराज़ हो जाते हैं और उसका काम बिगाड़ना शुरू कर देते हैं। ये लोग अति कामुक प्रवृत्ति के होते हैं, अतिकामी होते हैं और परस्त्री से संपर्क रखने वाले होते हैं। यदि किसी स्त्री की कुंडली हो तो वह पर पुरुष से संबंध रखने वाली होगी। कई बार ये लोग नगर वधू से संबंध रखने वाले भी होते हैं, यानी कि वैश्यावृत्ति में भी संलग्न होते हैं, वैश्यावृत्ति करने वाले भी होते हैं। ये लोग घुमक्कड़ स्वभाव के होते हैं, यानी कि व्यर्थ में घूमने फिरने वाले होते हैं और कई बार व्यर्थ की बातें करने वाले भी होते हैं। व्यर्थ में किसी को सलाह देते हैं, बिना मांगे सलाह देते हैं और सलाह देकर के उसका काम भी बिगाड़ देते हैं। ये लोग खर्चीले स्वभाव के होते हैं। कई बार ये लोग दिखावा में भी खर्च करते हैं, दिखावे के चक्कर में ज़्यादा पैसा खर्च कर देते हैं अपनी आय से ज़्यादा, और उसके बाद में आर्थिक रूप से परेशान रहते हैं। ये लोग तुच्छ भावना वाले होते हैं। तुच्छ भावना का मतलब है कि छोटी सोच वाले होते हैं, तुच्छ सोच वाले होते हैं। ये लोग जल्दी से किसी पर दया नहीं करते और ये लोग जल्दी से किसी की सहायता भी नहीं करते। बहुत कम ऐसा होता है जो व्यक्ति इनकी तारीफ करता है ये लोग उसी की सहायता करते हैं और किसी की सहायता भी नहीं करते। और हमेशा किसी न किसी व्यक्ति से कोई ना कोई प्रकार का झगड़ा किए ही रहते हैं। कभी ऐसा नहीं होता है कि इनका किसी से झगड़ा ना चल रहा हो। ये लोग हमेशा किसी न किसी झगड़े में, किसी न किसी लड़ाई में शामिल रहते हैं। मित्रों, यदि जन्म कुंडली में मंगल रेवती नक्षत्र के चौथे चरण में बैठे हों तो ऐसा व्यक्ति शरीर से स्वस्थ होता है। ऐसे लोग शारीरिक रूप से स्वस्थ होते हैं और ये लोग चुस्त चौकन्ना रहने वाले होते हैं। चुस्त चौकन्ना रहने का मतलब है कि ये लोग हमेशा एक्टिव रहने वाले होते हैं। कोई भी काम करने के लिए हमेशा तैयार रहते हैं, एक्टिव रहते हैं। इन लोगों को भूमि से संबंधित कार्यों से अच्छी मात्रा में लाभ होता है। भूमि से संबंधित कार्य का मतलब है कि ज़मीन से संबंधित कार्य करके इन लोगों को अच्छा लाभ होता है। कई बार इन लोगों के पास में बड़ी मात्रा में खेतीबाड़ी या फिर बड़ी मात्रा में कृषि भूमि, बाग बगीचे आदि होते हैं अथवा किसी और अन्य प्रकार की ज़मीन इनके पास में होती है, अथवा ये लोग अपना पैसा ज़मीन में इन्वेस्ट करके फिर लाभ कमाते हैं। यानी कि किसी भी प्रकार से इन लोगों को भूमि से, ज़मीन से लाभ होता रहता है।
ये लोग बुद्धिमान होते हैं और चतुर प्रवृत्ति के होते हैं, अपना काम बनाने में माहिर होते हैं। ये लोग व्यापार प्रिय होते हैं, यानी कि नौकरी की अपेक्षा व्यापार को अधिक महत्व देने वाले होते हैं। ये लोग समाज में सभी लोगों से अच्छा व्यवहार बना करके रखने की कोशिश करते हैं, लेकिन इन लोगों की लड़ाई झगड़ा करने की आदत होती है, यानी कि छोटी-छोटी बातों पर भी ये लोग लड़ाई झगड़ा करने के लिए आतुर हो जाते हैं, झगड़ालू प्रवृत्ति के होते हैं और झगड़ालू प्रवृत्ति के होते हैं, इसी कारण से समाज में इन लोगों का अच्छा व्यवहार नहीं बन पाता है। ये लोग अपनी तरफ से कोशिश तो करते हैं कि सभी से अच्छा व्यवहार बनाएं, लेकिन ये लोग अपनी आदत को छोड़ नहीं पाते हैं। इसी कारण से इन लोगों का समाज में अच्छा व्यवहार नहीं बन पाता है। ये लोग कलह प्रिय स्वभाव के होते हैं। कलह प्रिय का मतलब है कि लड़ाई झगड़ा पसंद करने वाले होते हैं। वाद विवाद करना इन लोगों को अच्छा लगता है और ये लोग बात बात पर लड़ाई झगड़ा करते हैं। ये लोग दुर्गर्वित स्वभाव के होते हैं। दुर्गर्वित का मतलब है कि व्यर्थ में गर्व करने वाले होते हैं, यानी कि व्यर्थ में अभिमान, व्यर्थ में घमंड करने वाले होते हैं। जबकि ये लोग उतने बड़े नहीं होते हैं जितना बड़ा ये लोग अपने आप को समझते हैं, लेकिन फिर भी ये लोग व्यर्थ में अभिमान करने वाले, व्यर्थ में गर्व करने वाले होते हैं और झगड़ालू प्रवृत्ति के तो होते ही हैं। इन लोगों को संतान से संबंधित परेशानी भी होती है। कई बार ऐसी स्थिति में इन लोगों को संतान होने में दिक्कत होती है या फिर संतान देर से होती है, अथवा संतान हो भी जाती है तो होने के बाद में अपनी संतान से ही, अपने बच्चों से ही इनके मतभेद बहुत ज़्यादा होते हैं, अथवा कई बार ऐसी स्थिति में संतान का सुख नहीं भी मिल पाता है, यानी कि संतानहीन होते हैं। मित्रों, आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार।